नमस्कार दोस्तों, कहानी का नाम है Sas bni ho ya bodyguard. और नई कहानियों के लिए Katha Sanchay चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको ये कहानी पसंद आती है तो वीडियो को शेयर जरूर करें। धन्यवाद। कहानी चोरों के लिए विशेष सूचना, ये एक स्वरचित कहानी है, इसे चोरी करके अन्य चैनल या किसी भी प्लेटफॉर्म पर ना डालें, अन्यथा आपके खिलाफ लीगल एक्शन लिया जाएगा। निहारिका की सहेलियां, चचेरी ममेरी बहनें सभी उसे चारों तरफ से घेर कर बैठी थी और उसे हंसी मजाक कर रही थी। बारात किसी भी समय आने ही वाली थी। निहारिका बिल्कुल तैयार हो चुकी थी। वैसे तो निहारिका पहले से ही बहुत खूबसूरत थी। उसकी काली कजरारी बड़ी बड़ी आंखें, गेहुआ रंग, पतली सी लंबी और तीखी नाक और गुलाब की पंखुड़ियों के समान कोमल होंठ देखते ही अविनाश तो उसका दीवाना हो गया था। जब अविनाश पहली बार अपने मम्मी पापा के साथ निहारिका को देखने आया था तो निहारिका ने भी कोई भारी भरकम मेकअप नहीं किया हुआ था। उसकी सादगी ही उसकी सुंदरता में चार चांद लगा रही थी। निहारिका को भी गोरा चिट्टा आकर्षक व्यक्तित्व वाला अविनाश पहली नजर में ही भाग गया था। बस फिर क्या था, लड़के और लड़की ने एक दूसरे को पसंद कर लिया था तो बात तय होने में देर नहीं लगी। आज दुल्हन के लिबास में सजी धजी निहारिका किसी सौंदर्य की देवी के समान प्रतीत हो रही थी। वो अपने मन में अपने भावी जीवन के हजारों सपने सजाए हुए अपने दूल्हे का इंतजार कर रही थी। बाहर आंगन में बैठी औरतें मंगल गीत गा रही थी। पूरा घर फूलों और रंग बिरंगी लाइटों की लड़ियों से सजा धजा हुआ खुद ही एक दुल्हन की तरह इठला रहा था। घर के पिछवाड़े से पकवानों की ऐसी सुगंध आ रही थी कि केवल खुशबू मात्र से ही सभी के नाक के नथुने फड़फड़ा उठे थे और मुंह में पानी आ रहा था। तभी बैंड बाजे की आवाज आने लगी और पूरे घर में शोर मच गया कि बारात आ गई। बारात आने की खबर सुनकर निहारिका के दिल की धड़कनें तेज हो गई और उसके गोरे गोरे कपोल रक्त रंजित हो उठे। पंडित जी के द्वारा बुलाए जाने पर निहारिका की सहेलियां उसे मंडप में लेकर आई। अविनाश तो दुल्हन का रूप देखते ही अपने होश खो बैठा। पवित्र अग्नि के सामने मंत्रोच्चारण के बीच दोनों का रिश्ता जुड़ता चला गया और विवाह संपन्न होते होते दोनों एक मजबूत बंधन में बन चुके थे। भले ही निहारिका के मन में आने वाले जीवन के लिए हजारों अरमान थे, लेकिन फिर भी विदाई के समय जैसा कि सभी लड़कियों के साथ होता है, उसके आंसू रोके नहीं रुक रहे थे। वो अपने मम्मी पापा से लिपट कर खूब रोई, इतना कि देखने वालों तक की आंखों से अपने आप आंसू बह निकले।
निहारिका के पिता ने अविनाश के सामने हाथ जोड़ते हुए कहा, बेटा, मेरी बिटिया अभी दुनियादारी नहीं समझती। अगर उससे कोई भूल चूक हो जाए तो उसे माफ़ कर देना। अविनाश ने अपने ससुर जी का हाथ थामते हुए कहा, यह आप क्या कर रहे हैं पापा? हाथ जोड़कर मुझे शर्मिंदा मत करिए। अब निहारिका की खुशियों की ज़िम्मेदारी मेरी है। निहारिका के माता पिता दामाद की मधुर बातें सुनकर गदगद हो उठे। तभी अविनाश के पिता रमेश चंद्र जी आगे बढ़कर बोले, अरे भाई साहब, आप चिंता क्यों कर रहे हैं? बिटिया एक घर से अपने दूसरे घर जा रही है। सालों से हमारे घर में एक बिटिया की कमी महसूस होती थी। आज वह कमी भी पूरी हो जाएगी। निहारिका तो बिल्कुल मेरी बेटी की तरह रहेगी अपने ससुराल में। निहारिका के माता पिता को उनकी बातों से बहुत सुकून मिला। निहारिका विदा होकर ससुराल पहुँची। निहारिका की सासू माँ ज्ञान प्रिया जी ने आरती उतारकर नई बहू का स्वागत किया। निहारिका ने अपने लाल रंग के आलते लगे हुए दाहिने पैर से चावल के कलश को गिराकर गृह प्रवेश किया। छम छम पायल की मधुर धुन के साथ निहारिका ने घर के अंदर प्रवेश किया। उसके चेहरे का तेज देखकर लग रहा था, मानो साक्षात लक्ष्मी का रूप गृह लक्ष्मी बनकर घर के भीतर धीमे कदमों से आगे बढ़ती चली आ रही हो। गृह प्रवेश की सारी रस्में हँसी खुशी संपन्न हो गई। निहारिका भी ससुराल में बहुत खुश थी, क्योंकि यहाँ अविनाश हर पल उसकी आँखों के सामने था। निहारिका को बहुत अच्छा लग रहा था जब अविनाश उसे छुप छुप कर निहारने के मौके ढूंढ रहा था। निहारिका को तो खुद की किस्मत पर बहुत गर्व महसूस हो रहा था कि उसे इतना प्यार उड़ेलने वाला पति मिला है। शादी के बाद धीरे धीरे दिन बीतने लगे। निहारिका अविनाश के प्यार में दिन रात डूबी रहती थी। उसे अविनाश के साथ समय बिताना बहुत अच्छा लग रहा था। धीरे धीरे करके सभी रिश्तेदार भी अपने अपने घरों को लौट गए थे। अब ससुराल में केवल उसके सास ससुर ही थे। पहली रसोई की रस्म के बाद से निहारिका घर के कामों के साथ रसोई के काम भी संभालने लगी थी। निहारिका अपनी ससुराल में बहुत खुश थी, लेकिन बस उसे एक ही बात खटक रही थी कि उसकी सासू माँ ज्ञानप्रिया जी जब भी उसके आसपास होती थी तो ऐसा लगता था जैसे कि वो उस पर नज़र रखे हुए हो। निहारिका रसोई में कुछ काम कर रही होती तो पीछे से उसकी सासू माँ खड़ी होकर देखती रहती थी। एक दिन अविनाश की बुआ जी का अविनाश के पास फोन आया कि तुम और नई बहू रात को डिनर पर हमारे यहाँ आ जाओ। अविनाश ने भी निहारिका को फोन करके तैयार होने के लिए कह दिया। निहारिका ने भी अपनी सास से बता दिया कि शाम को उन्हें बुआ जी के यहाँ जाना है। बस फिर क्या था, शाम को ज्ञान प्रिया जी भी अविनाश और निहारिका के साथ जाने के लिए तैयार हो गई। निहारिका के ससुर रमेश चंद्र जी ने अपनी पत्नी से आश्चर्यचकित होकर कहा, अरे भाग्यवान, तुम कहाँ बेटे बहू के साथ जाने को तैयार हो गई? उन्हें जाने दो ना डिनर पर। ज्ञान प्रिया जी ने मुँह बनाते हुए कहा, मैं भी तो दीदी से बहुत दिनों से नहीं मिली, मुझे भी उनसे मिलने का मन है, इसलिए मैं भी जाऊँगी। रमेश चंद्र जी अपनी पत्नी को अच्छे से समझते थे। वह समझ गए कि वह अविनाश और बहू को एक साथ अकेले नहीं जाने देना चाहती है, इसलिए साथ जा रही है। लेकिन चूँकि मामला रिश्तेदारी का था तो वह कुछ बोल भी नहीं पाए और उन्होंने अपनी पत्नी को जाने दिया। अगले दिन निहारिका की सहेली उससे मिलने के लिए आई तो ज्ञानप्रिया जी दोनों सहेलियों के बीच में जाकर बैठ गई और उन दोनों की बातें सुनने लगी कि कहीं बहू ससुराल की शिकायत तो नहीं कर रही है। रमेश चंद्र जी को अपनी पत्नी के इस व्यवहार पर बहुत गुस्सा आ रहा था। उन्होंने बहाने से अपनी पत्नी को कमरे में बुलाया और कहा, अरे बहू की सहेली आई है तो तुम बीच में बैठकर क्या कर रही हो? ज्ञान प्रिया जी ने बात को घुमाते हुए कहा, बहू की सहेली आई है तो मेरे भी तो बेटी की जैसी है, मैंने सोचा मैं भी उससे दो बातें कर लेती हूँ। रमेश चंद्र जी ने कहा, देखो तुम दिन रात बहू के आगे पीछे मत घुमा करो, उसे भी थोड़ा स्पेस दो। ज्ञान प्रिया जी ने मुँह बनाते हुए कहा, अरे तो क्या मैं दिन रात उसके पीछे ही पड़ी रहती हूँ? आप भी ना कैसी बातें करते रहते हैं। इतना बोलकर वो कमरे से बाहर चली गई। रमेश चंद्र जी ने अपना माथा पीट लिया और सोचने लगे, ये इतनी आसानी से सुधरने वाली नहीं है। अगले दिन रविवार की छुट्टी थी। अविनाश और निहारिका सुबह सुबह मूवी जाने के लिए तैयार होने लगे तो ज्ञान प्रिया जी भी उन दोनों के बीच घुसते हुए बोली, अरे बेटा, मैंने भी बहुत दिनों से कोई अच्छी मूवी नहीं देखी थी, चलो मैं भी तुम दोनों के साथ चलती हूँ। माँ की बात सुनकर निहारिका और अविनाश एक दूसरे का मुंह देखने लगे। वह दोनों तो कोई रोमांटिक मूवी देखने के लिए एक साथ जाना चाहते थे, इसी बहाने दोनों एक दूसरे के साथ समय बिताना चाहते थे और अब माँ भी उनके साथ चलने को तैयार हो गई थी। तभी रमेश चंद्र जी ने कठोर स्वर में अपनी पत्नी को आवाज़ लगाकर कमरे में बुलाया और अविनाश और निहारिका से बोले, बच्चों तुम दोनों मूवी के लिए अकेले चले जाओ, मुझे तुम्हारी माँ से बहुत ज़रूरी काम है। ज्ञान प्रिया जी एक बार को पति के गुस्से से भरे स्वर को सुनकर एक बार को कांप उठी, इसलिए उस समय वो उनकी बातों का विरोध नहीं कर पाई। बच्चों के चले जाने के बाद ज्ञान प्रिया जी ने भड़कते हुए अपने पति से कहा, यह क्या जी, आपने बच्चों के सामने मेरी बात का मान भी नहीं रखा। अगर मैं भी उन दोनों के साथ चली जाती तो क्या हो जाता? रमेश चंद्र जी ने अपना सिर पीटते हुए कहा, अरे भाग्यवान, तुम सास बनी हो, bodyguard नहीं। पहले भी तो अविनाश बाहर अकेला जाता था।
तब तो तुम उसके साथ नहीं जाती थी। अब शादी के बाद वो अपनी पत्नी के साथ कहीं बाहर जाता है, अकेले में समय बिताना चाहता है, तो तुम उन दोनों के बीच कहाँ कबाब में हड्डी बनती फिरोगी? और वैसे भी मैं देख रहा हूँ कि घर में भी तुम बहू के ऊपर दिन रात नजरें गड़ाए हुए रखती हो। तुम तो बहू के साथ ऐसा व्यवहार कर रही हो जैसे कि तुम उसकी पर्सनल bodyguard हो। ज्ञान प्रिया जी ने गुस्से से कहा, यह सब आप क्या बोल रहे हैं? रमेश चंद्र जी ने उन्हें शांत कराते हुए कहा, तुम यहाँ शांति से बैठो और मेरी एक बात का जवाब जरा सोच समझ कर ईमानदारी से देना। जिस तरह तुम अपने बेटे और बहू के बीच में आने की कोशिश कर रही हो, जिस तरह तुम बहू पर नज़र रखे हुए हो, वैसे ही मेरी माँ ने भी तो शुरुआत में हमारे साथ किया था। उस समय हम भी लिहाजवश कुछ बोल नहीं पाए। उस समय तुम्हें कैसा लगता था? जो तकलीफ हमने झेली, फिर वही तकलीफ तुम अपने बेटे बहू को क्यों देना चाहती हो? उनकी बात सुनकर ज्ञान प्रिया जी सोच में पड़ गई। उनके चेहरे के भाव बदलने लगे थे और वह फर्श की ओर देखने लगी थी। रमेश चंद्र जी ने उनके कंधे को पकड़ते हुए कहा, देखो, जहाँ तक मैं समझ रहा हूँ, तुम्हें अविनाश के साथ बहू को देखकर अच्छा नहीं लगता। तुम दिन भर भी यह देखती रहती हो कि बहू अविनाश से फोन करके बातें कर रही है या नहीं। उनकी बात का कोई जवाब ना देकर ज्ञान प्रिया जी ने आहिस्ता से सिर झुका लिया। रमेश चंद्र जी ने उन्हें समझाते हुए कहा, देखो, जिस तरह तुम मेरी पत्नी बनकर आई थी, वैसे ही निहारिका भी अविनाश की पत्नी बनकर आई है। इसलिए अगर वह अपने पति के साथ समय बिताए, अपने रिश्ते को मजबूत करे, तो इससे तो तुम्हें और खुशी मिलनी चाहिए, क्योंकि बहू की खुशी में ही हमारे बेटे की खुशी है। ज्ञान प्रिया जी ने धीमे स्वर में कहा, बस बस, सब समझ गई मैं। हाँ, यह सच है कि मुझमें थोड़ी ईर्ष्या की भावना आ गई थी, लेकिन आगे से मैं ऐसी कोई गलती नहीं करूंगी। रमेश चंद्र जी ने मुस्कुराते हुए कहा, यह हुई ना बात, आखिर मेरी पत्नी किसी की bodyguard थोड़ी ना है। क्यों, सही कहा ना? इतना बोलकर वह खिलखिलाकर हंस पड़े और बदले में ज्ञान प्रिया जी भी मुस्कुरा पड़ी। तो दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।